नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 38 इयर्स है और इस पाम को देखें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग पाम है, पर अंदर बुराइयां भी है। वो जब जीवन रेखा पर आऊँगा तब उसके बारे में डिस्कस करूंगा। यहां पर देखें तो एक धनुषाकार बन रहा है। इस तरह की साइन वाला व्यक्ति समझदार भरपूर होता है, जो जीवन में अपॉर्चुनिटी आती है उसको अच्छी तरह से ग्रैब कर पाता है। दूसरी पार्ट देखें तो इस पार्ट को ज़्यादा स्पेस मिला हुआ है, तो ये लोग संपन्न भी ज़्यादा होते हैं, यानी आम लोगों से ज़्यादा संपन्न होते हैं। ये पार्ट अगर किसी का बड़ा दिखा, आंख मूंद के उसे कह दो कि आप पैसे वाले बनोगे। पाम को देखे तो एक रेक्टेंगल शेप बन रहा है, तो जनरली बैठे-बैठे व्यक्ति काम करता है या बोलकर कार्य करता है। दूसरी चीज़ देखें तो साथ में चौड़ाई भी है, तो व्यक्ति मेहनती भी उतना ही होता है। इनका अंगूठा काफ़ी स्ट्रांग है और थोड़ा सा बैंड भी हो रहा है, तो व्यक्ति में दोस्ती यारी के अच्छे, यानी इनके मित्रतापूर्ण संबंध होते हैं, दोस्त जल्दी बनते। और फर्स्ट फैलेंज बहुत नुकीला है, तो अपने कार्य के प्रति बहुत जिद्दी रूप से काम करने वाले लोग होते हैं। और सेकेंड फैलेंज भी काफ़ी अच्छा है, तो तथ्यों के साथ, लॉजिक के साथ अपनी बात बताने में ये काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। कोई भी सब्जेक्ट दे दीजिए, ये लॉजिक के साथ आपके सामने पेश कर देंगे। फर्स्ट उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। और छोटी ये सूर्य की उंगली है वो काफ़ी गुरु उंगली से बड़ी है, तो बहुत हिम्मती स्वभाव होता है। जेब में 5 लाख रुपए हो और इनको 5 करोड़ की रिस्क लेने बोलो, ये लोग ले लेंगे, इतने डेयरिंग वाले होते हैं। ये सूर्य की उंगली का बहुत बड़ा प्रभाव होता है व्यक्ति के जीवन में, हिम्मत करने में। उंगलियां छोटी है पाम के मुकाबले, तो बहुत फटाफट निर्णय लेकर बहुत जल्दी आगे निकलते और हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या भी ज़्यादा रहती है। फर्स्ट फैलेंज थोड़े से बड़े हैं तो व्यक्ति में एनालिटिक पर्सनालिटी भी होती है। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है और जिसकी ये उंगली और अंगूठा बड़ा हो तो व्यक्ति आम लोगों से ज़्यादा संपन्न होता है, सक्सेसफुल होता है। और ये उंगली जब फर्स्ट फैलेंज तक पहुंचती है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। इनके बुध पर्वत पर चले तो बुध पर्वत अपने आप में उभार है, ये एक प्लस पॉइंट है। और यहाँ पर खड़ी रेखाएं भी है। बुध पर्वत जब किसी का अच्छा होता है तो व्यापार के गुण अच्छे होते हैं, व्यक्ति दिखने में थोड़ा अच्छा होता है, उसकी आवाज़ अच्छी होती है, बोलने की कार्यशैली अच्छी होती है और बिजनेस के सारे गुण व्यक्ति को इजीली प्राप्त होते हैं।
बुध पर्वत के कारण काफ़ी अच्छा है। और साथ में यहाँ पर थोड़ा सा उभार ज़्यादा है, तो पैसे से ज़्यादा नाम के प्रति भी व्यक्ति को थोड़ी सी ज़्यादा चाहत होती है। यहाँ पर देखें तो स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा नहीं है, तो व्यक्ति को बेसिक सफलता इजीली प्राप्त होती है, ज़्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ता। और यहाँ पर मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी हल्के से बनी हुई है, तो व्यक्ति के जीवन में मल्टीपल प्रॉपर्टियों का भी सुख मिलता है। और ये स्क्वायर मुझे कंप्लीट लग रहा है यहाँ पर। ये जब स्क्वायर होता है तो व्यक्ति का फैला हुआ कामकाज होता है, यानी मल्टी सिटी का कामकाज होता है, और व्यक्ति अपनी आय से अधिक अच्छी तरह से रहता है। अगर कोई व्यक्ति एक लाख रुपया, जनरली एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, एक लाख रुपया प्रति माह कमाता है, तो आसपास के लोगों को ऐसा लगेगा जैसे इनके पास दो लाख तीन लाख की इनकम है, इतने अच्छी तरह से ये लोग रहते हैं। यहाँ पर विद्या रेखा बनी है, ये रेखा किसी को डिग्री नहीं दिलाती, पर ये बेसिक ज्ञान दिलाती है, और बेसिक ज्ञान के भरोसे भी व्यक्ति अच्छा खासा संपन्न बनता है। दूसरी खासियत, लोग इनको पूछ पूछ कर कार्य करते हैं, इस तरह की जब रेखा होती है तो। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे पूछ पूछ कर कार्य करने वालों की संख्या कई गुना इनकी बढ़ती जाएगी। शनि पर्वत यहाँ से थोड़ा सा उभार है, तो सुबह उठने में ऐसे लोगों को तकलीफ होती है, और बाकी का पूरा दिन एकदम एक्टिव निकालते हैं, क्योंकि बाद में ये फ्लैट साइन है। तो शनि पर्वत काफी अच्छा है और एक स्ट्रॉन्ग रेखा शनि पर्वत पर चल रही है, तो बुढ़ापे तक ये अच्छे खासे इनकम कर लेंगे अपने जीवन में, अच्छी खासी। और छप्पन के बाद धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में भी इनका खर्च बढ़ेगा, यानी दिल से ये खर्च करेंगे। गुरु पर्वत काफी अच्छा है, हाँ थोड़ा सा उभार यहाँ है, हो सकता है थोड़ी सी पारिवारिक पारिवारिक समस्या होगी इनको, इसका उपाय मैं दे दूंगा, क्योंकि जब गुरु पर्वत थोड़ा सा भी यहाँ उभार लेता है तो जीवन में कहीं ना कहीं थोड़ी सी पारिवारिक समस्याएं रहती है, और बहुत बार पति पत्नी के बीच में भी कभी-कभी मतभेद होते हैं, पर पति पत्नी के बीच मतभेद जैसे ये क्रॉस आ गया तो हो सकता है चांसेस कम हो जाते हैं, और पारिवारिक समस्याएं ये क्रिएट करता ही है, बहुत ज़्यादा नहीं पर हल्की फुल्की तो रहती ही है। और यहाँ पर कंटिन्यू खड़ी लाइन है तो जीवन में विकास कंटिन्यू होते रहेगा।
अंदरूनी मंगल देखे तो मध्यम टाइप का लग रहा है, यानी शरीर की एनर्जी बहुत कमजोर भी नहीं होगी और बहुत अच्छी भी नहीं होगी, पर लाइनें बहुत चलने के कारण व्यक्ति थोड़ा सा चिंतित स्वभाव का बन जाता है। और जिसके हाथ में इतनी राहु रेखाएँ कट करती हो, अभी वो समय आया नहीं है इनका, जीवन रेखा पर आऊंगा तब मैं राहु रेखाओं के बारे में बात करूंगा। बाकी ये रेखाएं व्यक्ति को चिंतित स्वभाव देती है। अब चलते बारी मंगल की ओर। बारी मंगल काफी अच्छा उभार लिए हुए है। ये लोग साहसी होते, जब किसी से मिलते तो एनर्जी के साथ मिलते, प्लस संकट के समय अपने लेवल पर संकट का सामना करते। इस तरह की इनकी मानसिकता होती है। चंद्र पर्वत काफी अच्छा है, तो ये विदेश से संबंध लाता ही है। और इनके जीवन में देखे तो एक यात्रा रेखा पूरी बनी हुई है। ये चाहे तो लॉन्ग स्टे भी विदेश में कर सकते हैं और जाना आना इनका लगा रहेगा इस रेखा के कारण। जब किसी के हाथ में चंद्र पर्वत पर जीवन रेखा से जाती है तो इस तरफ शो करती है। और चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा है, तो व्यक्ति की निर्णय शक्ति अच्छी होती है, वैल्यू फॉर मनी परचेस करता है, यानी जो परचेस करते हैं वो देखने लायक चीज होती है। और साथ साथ में पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं इनको अच्छी लगती है। मनी ट्रायंगल इनके हाथ में देखे तो ये बना हुआ है, तो ये व्यक्ति को इनकम के स्रोत अच्छे खासे क्रिएट करवाता है। शुक्र पर्वत पर बहुत सारी डार्क रेखाएं है, ये व्यक्ति को लग्जरियस लाइफ और पैसा भी देती है। और शुक्र पर्वत अच्छा है और साथ में गुरु पर्वत भी उभार लिए हुए है, तो अपने बिजनेस का विस्तार भी अच्छा करते हैं और साथ में शुक्र भी बैलेंस है, तो दोनों मिला के धन का पैमाना व्यक्ति के जीवन में अच्छा खासा प्रदान होता है। अब इनकी हार्ट लाइन को देखें, हार्ट लाइन काफ़ी सुंदर है, कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर ऐसे घुमाव ले रही है और यहाँ पर थोड़ी सी फ्लट लाइन भी बनी हुई है, तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो, थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और जब गुरु पर्वत से शुरू होती है तो एक चीज होती है, एक्सपेक्टेशन लेवल इनका ज़्यादा होता है, एक्सपेक्टेशन लेवल काफ़ी ज़्यादा होता है, पर इतनी भी अंदर नहीं जा रही है, फिर भी ये एक्सपेक्टेशन लेवल इनको बार बार मायूस करेगा, परिवार के मामले में, घर के मामले में, क्योंकि घर के लोग पेड़ नहीं होते।
पर कमर्शियल लेवल पर ये सफलता दिलाती है, क्योंकि हाथ के नीचे काम करने वाले या खुद भी जो काम करते उसमें एक्सपेक्टेशन लेवल ज़्यादा अच्छी होने के कारण व्यक्ति ज़्यादा ग्रोथ करता है। दूसरी चीज़, गुरु पर्वत से शुरू हो रही है हार्ट लाइन, तो भरोसे लायक इंसान होते हैं। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएंगे, इस तरह की इनकी मानसिकता होती है। और थोड़ी सी डार्क है रेखा तो झंझट मारियों से भरा जीवन रहता है, व्यक्ति बहुत ज़्यादा फ्री नहीं रह पाता, कोई ना कोई झंझट मारिया व्यक्ति के जीवन में चलती रहती है। अब इनकी माइंड लाइन को देखें तो कंप्लीट अंदरूनी मंगल से शुरुआत हो रही है और ये सीधी चल रही है और यहाँ पर एक ऑफशूट जा रहा है। ये लगभग उम्र होगी इनकी छत्तीस के आसपास, कोई ना कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी भी इनके जीवन में आई होगी। और जब अंदरूनी मंगल से माइंड लाइन शुरुआत होती है तो व्यक्ति प्लान बहुत बनाता है और ज़्यादातर प्लान दिमाग में रहते या कागजों पे रहते, इम्प्लीमेंट नहीं होते। और इतनी अच्छी माइंड लाइन हो तो व्यक्ति पाँच मिनट भी फालतू समय वेस्ट नहीं करता, कोई ना कोई ज्ञान लेने की कोशिश करता है और अपनी बुद्धि प्रतिभा के बल पर ये काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट अपने जीवन में करते हैं। और इनकी माइंड लाइन को देखें तो शुरुआती स्टेज, यहाँ तक का स्टेज थोड़ा सा डार्क है। ये पीरियड होगा इनके जीवन का लगभग पचास साल तक का, या पचास साल तक के पीरियड तक ये प्रेशर लेंगे अपने जीवन में और उसके बाद ये माइंड लाइन काफ़ी अच्छी चल रही है। यहाँ पीरियड तक ये प्रेशर अपने जीवन में आगे बढ़ने का इनके जीवन में रह गई, पर पचास के बाद ये काफ़ी रिलैक्स वाला जीवन जिएंगे। अब चलते इनकी जीवन रेखा पर। जीवन रेखा काफ़ी अच्छी होने के बावजूद भी थोड़ी सी कमियां हैं। जैसे एक तो घुमाव ले रही है तो ये पारिवारिक सोच वाले इंसान बनते, पहली चीज़। परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से टच रखने की कोशिश करते, प्लस शुक्र का पावर बढ़ जाता है व्यक्ति के जीवन में, तो वो पैसा भी देता है। पर यहाँ पर ही देखें तो एक 16 साल के आसपास एक राहु रेखा ने काटा, उस पीरियड में कोई ना कोई इनको तकलीफ जीवन में आई होगी। एक रेखा 29 के आसपास काट रही है, इस पीरियड में भी इनको कोई तकलीफ आई होगी। एक 38, एक 40, एक 44, एक 48। ये जो पीरियड है 48 तक का, ये इनके जीवन में तकलीफ वाला होगा, क्योंकि यहाँ पर देखें तो ये जो पार्ट है, मैंने तो बड़ी-बड़ी राहु रेखाओं का जिक्र किया, पर उसके बीच में बहुत सारी छोटी रेखाएं भी इनके जीवन रेखा को काट रही है। तो ये 38 से लेके लगभग 44 तक समझो आप, इनके जीवन में तकलीफों का समय रहेगा। कोई भी काम बीच बीच में रुकावटें आएगी इनके जीवन में। पर प्लस पॉइंट ये है कि इनकी फेट लाइन को कोई रेखा नहीं काट रही, ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। तो कोई ना कोई आर्थिक नुकसान इनको, रुकावटें, झंझटें ये चालू रहेगी। और 44 के बाद फिर सीधी 48 के आसपास राहु रेखा काट रही है और इस बीच में ऑफशूट भी है, एक ऑफशूट यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, यानी 42 में कोई सफलता भी मिलेगी और एक 53 में इनको सफलता मिलेगी और एक 72 में। पर ये जो पीरियड रहेगा, ये पीरियड इनके लिए 38 से 44 तक का समय इनके जीवन में थोड़ा सा तकलीफदायक जरूर रहेगा। और उसके बाद थोड़ी सी राहु रेखा है 48, 53 और 62, उसके बाद कोई रेखा है इनके जीवन में राहु रेखाएँ नहीं है। पर ये जो पीरियड इनका आने वाला समय है लगभग 38 से लेके ये जो पीरियड है ये तकलीफ वाला इनके जीवन में रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा 46 तक ये पीरियड इनके जीवन में थोड़ा सा तकलीफदायक रहेगा, क्योंकि हर एक एक दो दो साल में कुछ न कुछ रुकावटें इनके जीवन में दिख रही है। और उसके बाद ये इनकी जीवन रेखा काफ़ी स्मूथ चल रही है, तो ज़्यादा तकलीफ नहीं है, जीवन काफ़ी अच्छा रहेगा। इनकी फेट लाइन देखें तो यहाँ से शुरुआत हुई और यहाँ आकर घुमाव ले ली, यानी उम्र के लगभग 36 के आसपास कुछ ना कुछ बदलाव आया। और इस पीरियड में भी देखिए, एक उम्र लगभग 20-22 के आसपास, एक 24 के आसपास, एक 30 के आसपास, एक 35 के आसपास, एक 36 के आसपास, एक 38 के आसपास, और उसके बाद कोई कट नहीं है। उसके बाद ये जीवन धन रेखा काफ़ी स्मूथ चल रही है। पर ये जो राहु रेखा है ये व्यक्ति के जीवन में डिस्टर्बेंस लाएगी। हाँ, एक कट ये जरूर है, ये उम्र लगभग छप्पन के आसपास, साढ़े पचपन छप्पन के आसपास इनको और आर्थिक कष्ट ये पीरियड में आएगा और उसके बाद इनकी जीवन रे, धन रेखा काफ़ी स्मूथ चल रही है, यानी इनकम कंटिन्यू रहेगी, इनकम के मामले में प्रॉब्लम नहीं आएगा, कमाई के साधन कंटिन्यू बने रहेंगे। पर राहु रेखाएँ कोई ना कोई रुकावटें, आर्थिक नुकसान व्यक्ति को देती ही है, कोई ना कोई प्रॉब्लम जीवन में क्रिएट होता ही है। तो ये इस तरह का इनका पाम है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हल ये एक और उपाय इनको देता हूं मैं राहु रेखा के लिए। इनकी बारीक बारीक रेखाएं, ये सुबह शाम इनको एक्स्ट्रा समय निकालकर स्ट्रीट डॉगों को खाना खिलाएंगे तो हो सकता है दो ढाई साल के अंदर ये रेखाओं का प्रभाव काफ़ी कम हो जाएगा। पर वो कंटिन्यू इनको एनर्जी लगानी पड़ेगी। शुरुआत में तो ये खिलाने जाएंगे स्ट्रीट डॉगों को खाना तो वो खाएंगे भी नहीं, दस पंद्रह दिन पीछे पड़ेंगे तब जाके वो इनका खाना शुरुआत करेंगे। पर दो ढाई साल अगर इन्होंने एनर्जी लगा दी स्ट्रीट डॉगों को खाना खिलाने में, तो ये काफ़ी जो इनके जीवन में संकट आने वाले वो काफ़ी हल्के हो जाएंगे। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।